आपका स्वागत है आज की इस नई वीडियो पे। और आज हम एक movie poster design करने वाले हैं जो कि मार्वल के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और बोलने बहुत ही फेमस कैरेक्टर के ऊपर है, जो कि doctor strange. उनकी एक नई मूवी आने वाली है Doctor Strange in the multiverse of madness. तो उसके ऊपर ही मैंने कहा क्यों ना एक पोस्टर डिज़ाइन किया जाए मूवी। हाँ, मैं जानता हूँ हमारे चैनल पे ये पहली बार हो रहा है कि मैं कोई movie poster design कर रहा हूँ, वो भी ऑफिशियल फिल्म को लेकर। सो अगर आप मार्वल के फ़ैन हैं या फिर आप movie poster design करना चाहते हैं या photoshop को और अच्छे तरीके से सीखना चाहते हैं तो ये video आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहेगा, क्योंकि ये फन वे में भी है और काफ़ी इसमें मैंने अच्छे अच्छे स्टेप्स बताए कि कैसे आप एक अच्छा सा पोस्टर बना सकते हैं अपने लिए। सो, आपका टाइम सेव करने के लिए ये बहुत ही लंबे प्रोसेस से मैं गया हूँ इस movie poster को डिज़ाइन करने में, लेकिन मैंने एडिटिंग करके इसे जितना भी पॉसिबल हो उतना शॉर्ट रखा है इस वीडियो को। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे क्रिएट न्यू पे क्लिक करना है और यहाँ से हम डॉक्यूमेंट का एक नेम ले लेंगे, जो कि मैं यहाँ पे doctor strange रख रहा हूँ। विड्थ और हाइट फोर थाउजेंड रख रहा हूँ अभी के लिए मैं, और रिजोल्यूशन सेवेंटी टू लूँगा। ओके, क्लिक कर देना है इसके बाद आपको। ना यहाँ पे मैं पहले इंस्टाग्राम के साइज़ में से क्रॉप कर लूँगा, जो कि फोर बाय फाइव का रेशियो है। ये इंस्टाग्राम पे आप इस रेशियो में पोस्ट कर सकते हैं। और सबसे पहले मैं यहाँ से अब बैकग्राउंड लेने वाला हूँ, जो कि हम शुरुआत करेंगे। नाउ इतना करने के बाद सबसे पहले हमें यहाँ से सिलेक्शन टूल लेना है और यहाँ से इसका मास्क बना लेना है कुछ इस तरीके से। और यहाँ मैं कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट कर दूँगा, इसलिए क्योंकि मैं अपने जो बैकग्राउंड इसे क्रॉप करना चाह रहा था इस वजह से, ठीक है। और यहाँ से मैं इस तरीके से कुछ फिट कर लूँगा। सबसे पहले रीनेम करेंगे अब इसे बैकग्राउंड के नेम से, और पेन टूल लेके जो पीछे का एरिया दिख रहा है इसे हम रिमूव करेंगे। तो सबसे पहले आपको पेन टूल से ऐसे सिलेक्शन बना लेना है, ठीक है। मैं मान के चल रहा हूँ आपको पेन टूल का यूज़ आता है, नहीं आता तो आप यूट्यूब पे चेक कर सकते हैं। कंट्रोल एंटर दबाएंगे तो कुछ इस तरीके से सिलेक्शन बना आ जाएगा और यहाँ से आप मास्क बना सकते हैं। अब कंट्रोल आई से आप ये इन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये देखिए कुछ इस तरीके का सीन आ गया। और आप बैकग्राउंड को एक बार हाइड करोगे ना तो आपको ये पीछे देखने को मिल जाएगा कि कैसा चल रहा है। फिर आपको राइट क्लिक करके इसे स्मार्ट ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ पे आप वॉर्प पे क्लिक करोगे और ऑल्ट होल्ड करके क्लिक करोगे ना तो ये दो डॉट बनने आ जाएंगे। फिर इसे थोड़ा ऊपर कर सकते हो। अगर आपने मूवी देखी हो तो मूवी में आप देख सकते हो कोई बहुत सारी चीज़ें हैं जो काफ़ी जिगजैग तरीके से टेढ़े तरीके से बनाई गई हैं। और मुझे पीछे स्पेस चाहिए था और इसे थोड़ा टेढ़ा तरीके से बनाना था, तो मैंने ये ट्रिक यहाँ पे लगाया। फिर यहाँ बैकग्राउंड नाम दे सकते हैं और यहाँ से फिर हम अपने doctor strange को इंपोर्ट करेंगे, जो कि हमारे मेन कैरेक्टर हैं। कैमरा रॉ फिल्टर में जाके पहले मैं नॉइज़ रिड्यूस करूँगा, क्योंकि इस इमेज में काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ थी, इसलिए आप नॉइज़ रिडक्शन का यूज़ कर सकते हैं। और मैं थोड़ा सा शेडो इंप्रूव करूँगा ताकि जो शेडो में डिटेल्स है ना वो हमें दिखाई दे जाए, ठीक है। ओके, ये सिंपल था। फिर कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट इसको भी करेंगे एंड then मैं इसे रीनेम कर दूंगा डी एस के नाम से। इसका मतलब होता है doctor strange, that's it.
और फिर हम कंट्रोल टी प्रेस करेंगे और doctor strange को अरेंज करेंगे अपने मिडिल में, ठीक है। मैं इसे मतलब बीच में रखना चाह रहा हूँ। तो इस तरीके से हो गया। अब मैं यहाँ से बैकग्राउंड ले रहा हूँ, ये एक रैंडम बैकग्राउंड है। मैं शो करा रहा हूँ कि, कि कोई फ्लाइंग ऑब्जेक्ट है या फिर कोई ऑब्जेक्ट है जो स्काई में है हमारे, ठीक है, क्योंकि नॉर्मल थिंग्स नहीं होती है। अब यहाँ पे ऊपर क्लिक करके यहाँ ऑल्ट होल्ड करके आप यहाँ के नीचे क्लिक करोगे ना तो ये ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ से आपको सॉफ्ट लाइट सेलेक्ट करना है और फिल विथ न्यूट्रल कलर। ना इसको अब आप कलर मोड में रखेंगे। ये मैं लूमिनोसिटी में मैच करने के लिए लेयर ले रहा हूँ, जैसे अभी देख सकते हैं आप कुछ इस तरीके से है। अब हम doctor strange की इमेज पे जाएंगे और यहाँ से कर्व से लेंगे और यहाँ से मैं इसे क्लिप मास्क कर दूंगा और यहाँ से लूमिनोसिटी मोड में रख दूंगा ताकि सिर्फ हमारा ब्राइटनेस चेंज हो, कलर चेंज ना हो। लूमिनोसिटी मोड ब्राइटनेस ही पे चेंज करता है। और मैंने अब देखिए ये doctor strange को ब्राइट कर दिया है क्योंकि आजू बाजू का जो एनवायरनमेंट था वो काफ़ी ब्राइट कलर का था और काफ़ी डार्क थे हमारा जो सब्जेक्ट है वो। तो अब देखिए ये काफ़ी मैच होने लगा लूमिनोसिटी, अगर आप देख पा रहे हैं तो। और यहाँ से इसलिए मैंने हेल्प लेयर ली थी जो कि न्यूट्रल कलर से फिल थी। फिर यहाँ पे नीचे जाके आपको एक और लेयर लेनी है जो कि होगी कर्व्स की। इस कर्व्स की लेयर को लेने के बाद इसे थोड़ा सा ब्राइट बना देना है क्योंकि जो सबसे पीछे वाला बैकग्राउंड है उस पर हम ज़्यादा लाइट चाहते हैं, क्योंकि वहीं से जब ज़्यादा लाइट रहेगी ना तो अंदर आएगी, तो यहाँ से हम मतलब आगे कंपोजिट क्रिएट करने में ये हेल्प होगा हमारे लिए। मैं पीछे ज़्यादा ब्राइट चाहता हूँ। ना doctor strange की लेयर पे क्लिक करना है और यहाँ से ह्यू एंड सेचुरेशन लेके अब हम सैचुरेशन मैच करने वाले हैं। देख सकते हैं हमारे सब्जेक्ट का सैचुरेशन कम था तो इसलिए मैंने सबसे पहले अब सैचुरेशन में मैच किया है लूमिनोसिटी के बाद। काफ़ी सिंपल है। फिर यहाँ से हम कर्व्स की एक लेयर लेंगे और यहाँ से आप देख सकते हैं मैंने क्लिप मास्क कर दिया है बैकग्राउंड पे। और सबसे पहले रेड चैनल पे जाएंगे और रेड चैनल को मैं थोड़ा सा डाउन करूँगा। मैं कोल्ड टाइप का इफेक्ट दे रहा हूँ, ठीक है। और फिर यहाँ से ग्रीन टाइप पे जाएंगे और यहाँ से थोड़ा सा मैं ग्रीन बढ़ा दूंगा। मैं इसे जो ब्लू कलर है ना वो टाइप का एनवायरनमेंट देना चाहता हूँ बैकग्राउंड को थोड़ा, ताकि हम स्टार्ट कर पाए अपना कंपोजिट। और ये देखिए बिफोर एंड आफ्टर, थोड़ा सा मैंने इसे कोल्ड तरीके का इफेक्ट दे दिया है इसके मदद से। और अब यहाँ से हम कलर बैलेंस के लिए लेंगे, जिसे मैं थोड़ी और कलर क्रिएट करूँगा, ठीक है। इस पर भी मैं सेम यही करने वाला हूँ कि मैं थोड़ा सा कोल्ड टाइप का इफेक्ट दे रहा हूँ, सायान और येलो को कम करके। और यहाँ पे देख सकते हैं, वाह ये काफ़ी अच्छा इफेक्ट आ गया ना। ऊपर जाके हम सेम कलर बैलेंस की एक और लेयर लेंगे और अब हम अपने सब्जेक्ट को मैच करेंगे अपने बाजू वाले जो एनवायरनमेंट है उससे। तो यहाँ भी सेम जो कलर हमने पहले लिए थे उसी कलर के स्लाइडर को हमें मेंटेन करना है और थोड़ा ब्लू और जो कोल्ड टाइप का एनवायरनमेंट है उसमें उसमें हमारे सब्जेक्ट को लाना है। तो या तो हाईलाइट और शेडोज़ पे मैं ज़्यादा वर्क नहीं करता। जब कलर बैलेंस की लेयर लेते हैं तो हम हमेशा ज़्यादातर मिड टोन्स पे वर्क करते हैं क्योंकि उससे ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। और मैं हमेशा बोलूँगा हाईलाइट शेडो पे आप ज़्यादा स्लाइडर्स ऊपर नीचे ना करें क्योंकि ये काफ़ी वियर्ड लगता है। और आप देख सकते हैं आप बिफोर एंड आफ्टर ये कितने अच्छे तरीके से ब्लेंड हो चुकी है हमारे बैकग्राउंड के साथ बोल सकते हैं। और फिर नीचे जाके आपको एक और लेयर लेनी है कलर बैलेंस की, ठीक है, सबसे नीचे, क्योंकि अब जो सबसे पीछे वाला बैकग्राउंड है इसका, इसको हम ब्लू कलर का इफेक्ट देने वाले हैं। तो ये कैसे देंगे, यहाँ देखिए आप एक चीज़ देख सकते हैं कि कुछ ज़्यादा ही कलर्स में चेंजेस आ रहे हैं। अगर मैं ज़्यादा स्लाइडर आगे पीछे कर रहा हूँ तो आपको बहुत ही माइन्यूट लेवल पे करना है, कोई एक्सट्रीम लेवल पे चेंजेस नहीं करने हैं। मैंने बस इसे थोड़ा सा ब्लू कलर का लुक दिया है, ठीक है। इतना करने के बाद यहाँ से आप ब्लर पे जाएंगे और गॉसियन ब्लर पे, और बैकग्राउंड को थोड़ा सा ब्लर कर देंगे, ठीक है। हमें बिल्कुल फोकस नहीं कराना बैकग्राउंड पे, इसलिए मैं थोड़ा सा ब्लर दे रहा हूँ और ज़्यादा भी नहीं कि फेक लगे। सो ओके, ये काफ़ी है। अब यहाँ से हम एक न्यू लेयर लेंगे एक्सपोजर की, और यहाँ से मैं एक्सपोजर बढ़ा दूंगा। सो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि थोड़ा और मैंने ब्राइट कर दिया एक्सपोजर की लेयर लेके। हम लेयर बाय लेयर काम कर रहे हैं, किसी ये नहीं कि मैं एक लेयर का ही यूज़ कर रहा हूँ। फिर आपको इस लेयर पे जाना है और ब्लेंडिंग ऑप्शंस पे जाना है, और ये जो दिख रहा है ड्रॉप शेडो, इस पर एक बार आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सामने कुछ वैल्यूज़ दिख रही हैं, इस वैल्यू से हम शेडो क्रिएट करेंगे। मैंने अपने एक tutorial में बताया है पहले ही, आप देख सकते हैं वहाँ। तो यहाँ से ये सबसे पहले से 90 डिग्री रखता हूँ मैं, और आपको भी सेम यही सेटिंग फॉलो करनी है जो मैं कर रहा हूँ, ठीक है। प्योर ब्लैक कलर लेंगे, मल्टीप्लाई मोड में रहने दे सकते हैं, और यहाँ से फिर क्रिएट लेयर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक नई लेयर क्रिएट हो जाएगी। और अब मैं आपको दिखा सकता हूँ ये कौन सी लेयर है। अब पहले इसको फिल को मैं ज़्यादा करूँ, फिल का मैं इस वजह से नहीं दिख रहा है आपको, 8% फिल है ना हमारा, ओके। तो यहाँ पे फिल ज़्यादा कर लिया और आप, आप देख सकते हैं एक ब्लैक लेयर हमारे बनी आ गई। अब आप कंट्रोल टी प्रेस करोगे ना, फिर यहाँ से इसको वर्टिकली फ्लिप कर लेना है, ठीक है, क्योंकि हम शेडोज़ क्रिएट कर रहे हैं, ये कुछ ज़्यादा रॉकेट साइंस नहीं है। फिर यहाँ से जाके अगर आपको यहाँ से मैच करना है तो या पपेट वॉर्प टूल का आप यूज़ कर सकते हो। और यहाँ से पपेट वॉर्प टूल से मैं देखिए हर जगह यहाँ से पिन्स लगा रहा हूँ, और अब ये पिन की मदद से मैं ये मैच करने की कोशिश कर रहा हूँ इसे। तो कुछ इस तरीके से आप मैच करते हैं। आप लिक्विफाई का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन पपेट वॉर्प काफ़ी सही रहता है, जल्दी हो जाता है। फिर इसे आप कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट कर लीजिए, ठीक है। तो ये देखिए हमारी शेडोज तैयार हो चुकी है। अब ऑब्वियसली इसमें थोड़ा ब्लर देंगे क्योंकि यहाँ पे एकदम हार्ड लाइट नहीं आ रही है कि हार्ड शेडो क्रिएट हो, ठीक है। यहाँ से पीछे से एक नॉर्मल लाइट आ रही है, तो यहाँ से मैंने थोड़ा सा शेडोज को ब्लर दे दिया है और रेल बनाने के लिए, और इसे कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट कर लूँगा। ना कंट्रोल टी करके अब मैं शेडो थोड़ा लंबा कर रहा हूँ क्योंकि बहुत ही ज़्यादा पीछे से लाइट आने वाली है। सो मैं उसी हिसाब से शेडो को थोड़ा लंबा कर रहा हूँ। ऑपेसिटी हम ऑब्वियसली यहाँ पे कम ही कर देंगे क्योंकि मैंने पहले भी बोला इतनी जितनी हार्ड लाइट आती है उतनी हार्ड शेडो बनती है। यहाँ पे मैंने अब मास्क बन, बना के इसे मैं रिमूव कर रहा हूँ धीरे से, और यस सिर्फ आगे आगे पार्ट पे होना चाहिए, पीछे वाले पार्ट पे ये बिल्कुल नहीं देखना चाहिए। फिर यहाँ से ब्लेंडिंग ऑप्शंस में जाना है और कलर ओवरले पे क्लिक करना है, और हमें कलर सैंपल करना है बाजू का, क्योंकि शेडो कभी भी ज़्यादा प्योर ब्लैक नहीं होती, जो एनवायरनमेंट का कलर है वो कलर होता है शेडोज़ में। तो मैं ये आपको कई बार बता चुका हूँ। तो इसमें थोड़ा सा हम कलर मिक्स करेंगे, ठीक है।
ओके, ये काफ़ी ठीक है। अब देखिए अब ये शेडो काफ़ी रियल लगने लगी बैकग्राउंड के हिसाब से। फिर एक बार और ब्लेंडिंग ऑप्शंस में जाना है और आपको फिर ड्रॉप शेडो पे क्लिक करना है। ड्रॉप शेडो पे क्लिक करने के बाद यहाँ से हम टच शेडो क्रिएट करने वाले हैं। कुछ इस तरीके से आपको वैल्यू मेंटेन करनी है। ये बताने वाली कोई चीज़ नहीं है, आप खुद अपने लॉजिक से देख सकते हैं। मैं बस आपको एक पाथ क्रिएट करके दे रहा हूँ। फिर यहाँ से टच शेडो के लिए ये थोड़े से देख सकते हैं, मैं नीचे टच शेडो होता है ना जो सरफेस और आ, किसी भी सब्जेक्ट के बीच बनता है, उसे टच शेडो कहते हैं। तो ओके क्रिएट करना है, उसे भी सेम हम क्रिएट लेयर पे क्लिक कर लेंगे। ओके, ठीक है। नाउ अब आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं इसे टच शेडो नाम दे रहा हूँ और यहाँ से पहले इतना सेलेक्ट कर लूँ और यहाँ से मास्क बना लेता हूँ क्योंकि हमें सिर्फ इतना एरिया ही चाहिए। फिर यहाँ से मैं ब्रश ले रहा हूँ और ऊपर का एरिया क्लीन कर रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि ये भी पूरे में बन गया था तो हम ऊपर नहीं चाहते इस चीज़ को। और यहाँ पे आप देख सकते हैं टच शेडो क्रिएट हो चुका है। मैं कंट्रोल टी दबा के इसे थोड़ा सा आगे कर रहा हूँ, ठीक है, ताकि ये और अच्छे तरीके से हमारे आगे आ पाए। और आप देख सकते हैं ये काफ़ी बेहतरीन टच शेडो क्रिएट हो चुकी है। और ऑपेसिटी आप मेंटेन कर सकते हैं, अगर आपको लगे कुछ ज़्यादा डार्क है तो आप कम कर सकते हैं, जैसे मैंने इस केस में किया है कम। और नीचे वाले शेडो को हम मेन शेडो नेम दे देंगे। अब हम सबसे ऊपर जाएंगे और पहले मैं इसे डिलीट कर लेता हूँ हेल्प लेयर को, ये सिर्फ ऐसे ही लिया था मैंने लुमिनोसिटी के लिए। और अब यहाँ से ये जो आपको बैकग्राउंड दिख रही है ना, ठीक है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ से मैं सिलेक्शन बनाऊंगा। ये जो पार्ट दिख रहा है इतना हमें हटाना है, तो यहाँ से मैं मास्क बना लूँगा और कंट्रोल आई से इन्वर्ट कर लूँगा, तो ये हट गया। और फिर कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट कर लूँगा एक बार और। ना अब मैं न्यू लेयर क्रिएट करूँगा, इसे सबसे ऊपर रहूँगा, क्लिप मास्क क्या आपको हटा देनी है। और यहाँ से मैं सिलेक्शन टूल लेके यहाँ से ऐसे इसको इस तरीके से सिलेक्शन बना लूँगा और वाइट कलर है ना, इसी को यहाँ से ऐसे नॉर्मली पेंट कर दूंगा। अब आप देख सकते हैं कि इसका कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये थोड़ा दिख रहा था, इसे हमने मेंटेन कर दिया है। ना अब आपको यहाँ पे नीचे वाले लेयर पे जाना है, ठीक है। और अब देख सकते हैं ये जो एजेस दिख रहे हैं ना, इस पर हम शेडो बना मतलब हाईलाइट्स बनाएंगे। तो ब्लेंडिंग ऑप्शन पे जाके आपको इनर ग्लो पे क्लिक करना है इस वाले लेयर पे, ठीक है। और जो सेटिंग्स मैं बता रहा हूँ यही सेटिंग्स अभी आपको रखनी है, ठीक है। आप धीरे धीरे खुद अपने आप से प्ले कीजिए, आपको पता चलेगा कि क्या आप इंप्रूव कर सकते हैं और क्या आपके तरीके से डिज़ाइन दे सकते हैं। तो यहाँ पे आप सेटिंग लोगे ना, तो यहाँ से देखिए मैं रिम लाइट क्रिएट कर रहा हूँ। रिम लाइट जो एजेस पे लाइट पड़ती है ना हार्ड, वो रिम लाइट कहलाती है। तो यहाँ से मैं साइज़ को थोड़ा कम कर रहा हूँ क्योंकि मुझे एकदम से ज़्यादा रिम लाइट नहीं चाहिए है। ओके क्रिएट करेंगे और यहाँ से भी अब हम क्रिएट लेयर कर देंगे। मैं मैनुअली क्रिएट नहीं कर रहा हूँ लाइट क्योंकि आप एक बिगिनर हैं तो मैं नहीं चाहता हूँ कि प्रॉब्लम हो। यहाँ से क्रिएट लेयर पे एक बार ओके क्रिएट करेंगे तो यहाँ पे ये देखिए हमारी लेयर बननी आ चुकी है। अब सिंपल इसका मास्क बनाएंगे और ब्रश लेने के बाद मैं यहाँ से रिमूव करूँगा, उन्होंने एरिया पे रिमूव करूँगा जहाँ जहाँ मुझे लग रही है कि लाइट पॉसिबली नहीं आ सकती, जहाँ एजेस होते हैं ना तो एकदम से ये कनेक्टेड लाइट नहीं हो सकती, ठीक है। ये देखिए, और मैं थोड़ी थोड़ी सी ओपेसिटी कम कर कर रहा हूँ आजू बाजू की कि एकदम से ये फेक ना लगे, बिल्कुल वाइट वाइट, ठीक है। तो ये देखिए जहाँ पॉसिबली लग रहा है कि लाइट आ सकती है वहाँ वहाँ मैंने ये बनाया है। तो ये हमारी सेम रिम लाइट बन के तैयार हो चुकी है, आप सामने देख सकते हैं। अब यहाँ पे मैं एक बार और ब्लेंडिंग ऑप्शन पे जाऊँगा और इनर ग्लो पे जाऊँगा और अब मैं एक और लाइट लाइट बनाऊंगा। ये हमारी रिफ्लेक्टिंग लाइट होगी जो रिफ्लेक्ट करेगी पीछे साइड। ओपेसिटी इसकी हमेशा कम रहेगी लेकिन इसकी रेंज ज़्यादा रख रहा हूँ मैं, ठीक है।
रिम लाइट की रेंज कम होती है, ओपेसिटी बहुत ज़्यादा होता है। तो यहाँ पे फिर क्रिएट लेयर पे आपको क्लिक करना है और एक और नई लेयर बन जाएगी। सो मैं इसका भी मास्क बनाऊंगा और सेम वही प्रोसेस है, बस मैं आपको ट्रिक बता रहा हूँ कि आपको करना क्या है, कैसे लाइट को बनाना है, ठीक है। अब पहले मैं यहाँ से हटा लेता हूँ क्योंकि यहाँ भी बना गया आगे साइड, और मास्क बनाने के बाद अब यहाँ से देखिए ये परफेक्ट लग रहा है, मुझे नहीं लगता कि यहाँ कुछ हटाने की। अब देखिए बिफोर आफ्टर आप देख सकते हैं कितनी अच्छी लाइट हमने बैकग्राउंड से क्रिएट कर ली। अब आप इसके ब्लेंडिंग ऑप्शंस पे जाएंगे ना तो आपको कलर ओवरले पे एक बार क्लिक करेंगे तो ये प्योर वाइट नहीं होगा, ये थोड़ा सा कलर मिक्स होगा जो हमारे बैकग्राउंड मतलब इन्वायरमेंट में है। तो मैं इसे थोड़ा सा कलर मिक्स करके दे रहा हूँ और ये देखिए अब ये काफ़ी मैच होने लगा है ना। आपको सबसे नीचे जाके एक न्यू लेयर लेनी है जो कि कर्व्स की होने वाली है और इसे एस एस कर्व बनाना है ताकि कॉन्ट्रास्ट ज़्यादा रहे। मैं इसे ऊपर ले आ रहा हूँ और लुमिनोसिटी में रख रहा हूँ और ये देखिए कॉन्ट्रास्ट ज़्यादा हो चुका है हमारे जो आजू बाजू इन्वायरमेंट इसका, क्योंकि हमारे doctor strange का कॉन्ट्रास्ट है ना वो ज़्यादा था, इसलिए यहाँ पे मैंने कॉन्ट्रास्ट भी मैच किया है, आप देख सकते हैं। अब मैं यहाँ से क्लिप मास्क कर दूंगा, ऑल्ट होल्ड करके एक बार क्लिक करूँगा तो क्लिप मास्क हो जाएगा। फिर यहाँ से एक न्यू कर्व्स की लेयर लेंगे, इसे भी यहाँ से क्लिप करेंगे और थोड़ा सा इंक्रीज़ करेंगे। अब मैं एक और लाइट ड्रॉ कर रहा हूँ जो इससे भी ज़्यादा बढ़ के होगी। लाइट को आप जितनी लेयर्स में क्रिएट करेंगे ना उतना आपके लिए कन्वीनियंट होगा, ठीक है, उतना आप अच्छे से लाइट पे वर्क कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने एक और लेयर लाइट के लिए क्रिएट किया और काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो आपको भी ऐसे ही वर्क करना है ना। अब ऊपर जाने के बाद मैं यहाँ से इन सब लेयर को सिलेक्ट करूँगा जितनी भी, और यहाँ से नाम दे दूँगा बैकग्राउंड। मैंने जितनी भी बैकग्राउंड की लेयर्स थी ना उनको सिलेक्ट कर लिया है, और ऊपर भी जितनी लेयर्स है सब्जेक्ट के लिए जो मैंने doctor strange के लिए यूज़ की हैं उनको भी मैं लेके सब्जेक्ट नेम दे दूंगा। और ये पहले हम डिलीट कर देते हैं, और नीचे की जितनी स्काई के लिए मैंने यूज़ की इन्हें भी एक फोल्डर में रख लूँगा और स्काई नेम दे दूँगा। तो अब ये हम ऑर्गेनाइज वे में काम कर रहे हैं आपको बताने के लिए, हालांकि मैं ऐसे कभी काम नहीं करता लेकिन बताने के लिए करना पड़ रहा है। फिर ये ओवरले लेना है और इसे स्क्रीन मोड में रख देना है और यहाँ नीचे लाएंगे तो अब इसे हम सेंटर में मेंटेन कर लेंगे, जो डायरेक्ट हमारे doctor strange कैरेक्टर है उनके पीछे होने वाला है। परफेक्ट। यहाँ से आप एक न्यू लेयर लेनी है कर्व्स, और यहाँ से कॉन्ट्रास्ट बढ़ाऊंगा मैं, इसे सबसे नीचे ले आओ, ठीक है, इसे ऊपर आप देखना कॉन्ट्रास्ट बढ़ाने से इसकी शाइनिंग है ना वो भी बढ़ रही है। दोनों को हम एक साथ कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट करेंगे और फिर से स्क्रीन मोड में रख देंगे, ठीक है। अब आप देख सकते हैं ये पहले से कितना ज़्यादा ग्लो लुक हो रहा है, ठीक है, कॉन्ट्रास्ट बढ़ाने की वजह से। अब यहाँ पे मैं सॉलिड कलर की लेयर ले रहा हूँ और इसको मैं ऑरेंज टाइप का कलर दे रहा हूँ। कंट्रोल आई से इन्वर्ट किया और सबसे पहले स्क्रीन पे रखा और यहाँ से ब्रश लेके मैं एक बार यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करने से हो रहा है क्या कि ये देखिए अब जो हमारे ग्लो क्रिएट करने थे ना लाइट, वो मैंने यहाँ पे लाइट क्रिएट कर दी है। और यहाँ से कंट्रोल टी दबा के ना आप इसे बड़ा भी कर सकते हैं और डबल बार क्लिक करेंगे ना तो देखिए आप, आपका लाइट पे कंट्रोल रहता है, इसलिए मैं सॉलिड कलर की लेयर देता हूँ कि हम बाद में लाइट चेंज कर सकते हैं। तो मैंने इसे थोड़ा येलो इसकी तरफ पुश कर दिया है ना। अब आप सब्जेक्ट पे हम थोड़ा वर्क करने वाले हैं, तो सब्जेक्ट पे हम ब्लेंडिंग ऑप्शंस पे जा रहे हैं और मैं इनर ग्लो पे क्लिक करूँगा और यहाँ भी जो लाइटिंग का वर्क है वो मैं इसी स्टाइल लेयर स्टाइल से क्रिएट करने वाला हूँ। सबसे पहले हमेशा की तरह हम रिम लाइट क्रिएट करेंगे जो कि हार्ड रहेगी एजेस पे, और इसका थोड़ा सा कलर है ना वो येलोइश टाइप का रखेंगे हम, ठीक है, येलोइश ऑरेंजिश टाइप से ये मिक्स, ओके। और आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने लाइटनिंग क्रिएट कर ली, पर अभी भी आप एक चीज़ देख सकते हैं कि लाइट बहुत ही ज़्यादा क्रिएट हो गई है, मतलब ये कुछ ज़्यादा ही फेक लग रहा है। रिम लाइट बहुत ही कम होती है, इस वजह से मैं इसकी वैल्यू कम करूँगा, ठीक है, थोड़ा, और चौक यहाँ पे बढ़ा दूंगा। आप प्ले करोगे ना आपको खुद से तब ये समझ में आएगा ये वर्क कैसे करता है। ये काफ़ी ईजी है बाय द वे. सो यहाँ पे आप इस तरीके से वैल्यू ले सकते हैं जो कि मैंने ली हुई है, ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है। एंड देन अभी चेक करने पे ये काफ़ी ठीक लग रहा है, तो क्रिएट लेयर पे हम क्लिक करेंगे और नई लेयर क्रिएट कर लेंगे। ये ऊपर आ गया। अब मैं इसे रिम लाइट नेम दे दूंगा, ओके। रिम लाइट नेम देने के बाद मैं इसका मास्क बनाऊंगा। ऑब्वियसली अब हम इसे मैं कंट्रोल टाइप से इन्वर्ट कर लूँगा और इसे वहाँ वहाँ पेंट करूँगा जहाँ जहाँ मुझे रिम लाइट चाहिए। जैसे ये दिख रहा है आजू बाजू के एरिया पे, यहाँ पूरे पे मैं रिम लाइट दूंगा। मैं इसे थोड़ा फास्ट कर रहा हूँ क्योंकि ये कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ आजू बाजू और में मैं शूज़ के नीचे वाले पार्ट पे रिम लाइट नहीं दे रहा हूँ, ठीक है। बहुत ही ईजी है, आप देख सकते हैं आराम से। और ये देखिए मैं हमने रिम लाइट क्रिएट कर ली है पूरे तरीके से। Now D A D S पे जाएंगे एक बार और मैं लेयर स्टाइल पे जाऊंगा और इनर ग्लो पे क्लिक करूंगा और अब मैं ये रिफ्लेक्टिंग लाइट क्रिएट कर रहा हूँ, ठीक है, एक बार और। जो सेम हमने प्रोसेस पीछे लिया था वही यहाँ पे है। और ये देखिए रिफ्लेक्टिंग लाइट इस तरीके से कुछ क्रिएट हो गया। अब मैं यहाँ से इसे क्रिएट लेयर पे क्लिक करूँगा और ठीक है, एक नई लेयर बन गई हमेशा की तरह। अब यहाँ पे मैं ब्लेंडिंग ऑप्शंस पे जाऊँगा और इसका यूज़ करूँगा ब्लेंड if का। इसे होता क्या कि मैं ब्लैक एरिया से रेस्ट्रिक्ट कर रहा हूँ इस लेयर को इफेक्ट डालने में। ये मैं कई tutorial में बता चुका हूँ, इसलिए मैं दोबारा नहीं बताना चाहता। अब यहाँ से एक न्यू लेयर बना के कंट्रोल आई से इन्वर्ट कर लूँगा मैं और नॉर्मली इससे भी मैं यहाँ से पेंट कर लूँगा। ये जितने भी स्टेप्स हैं ना मैं आपको कई बार अपने ट्यूटोरियल्स में बता चुका हूँ, तो मुझे नहीं लगता ये रिपीट करना यहाँ पे ठीक है। आप मेरे कई ट्यूटोरियल्स देख सकते हैं अगर आप इसे और अच्छे से जानना चाहते हैं तो। फिर मैं थोड़ा सा यहाँ से रिफ्लेक्टिंग लाइट क्रिएट कर रहा हूँ, ठीक है। और अगर आपको हर एक चीज़ स्टेप समझना है तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं वहाँ पे आपको एक्सप्लेनेशन दूंगा। और इतना होने के बाद यहाँ से मैं एक कलर मतलब एक्सपोजर की लेयर लेने वाला हूँ, ठीक है, और इसे क्लिप मास्क कर देते हैं और एक्सपोजर मैं थोड़ा सा बढ़ा दूंगा, ठीक है। कंट्रोल अब यहाँ से डॉज नाम दे दूंगा इस, क्योंकि मैं इससे हाईलाइट क्रिएट करने वाला हूँ एक और, ठीक है, जो इनसाइड एज है, मतलब अंदर अंदर की जो पार्ट्स हैं वहाँ पे सॉरी हाईलाइट क्रिएट करने वाला हूँ मैं इससे। तो डॉज का मतलब ये होता है हम हाईलाइट माईलाइट हो जहाँ पार्ट को जिस पार्ट को ब्राइट करते हैं। तो यहाँ से मैं मैनुअली कुछ पार्ट्स को ब्राइट कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं। मैंने वीडियो फास्ट कर दी क्योंकि मैंने कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्क नहीं किया है, नॉर्मली ब्राइट किया है और हाईलाइट दिए जहाँ मुझे पॉसिबली लग रहा है कि हाईलाइट्स आ सकते हैं, ठीक है। सिंस ये बिगिनर्स के लिए है तो मैं कुछ ज़्यादा एडवांस तरीका नहीं इसमें लगा रहा हूँ, नॉर्मली मैं सिंपली सिंपली पेंट कर रहा हूँ जहाँ जहाँ मुझे लग रहा है कि हाईलाइट आ सकती है, और आपको भी अपने डिज़ाइन पे ऐसे ही वर्क करना है।
तो अब अगर डॉज हो गया है तो आपको पता है कि हम क्या करने वाले हैं। तो अब आप एक चीज़ और देख सकते हैं कि ये जो लाइट दिख रही है ना, इसमें मैं ब्रश लेकर थोड़ा सा रिमूव कर रहा हूँ, क्योंकि ऑब्वियसली यहाँ पे थोड़ा डार्कनेस रहेगा, ये डेप्थ दे रहा हूँ मैं अपनी इमेज को वापस इस पर आके। ओके, सो ये काफ़ी ठीक लग रहा है। तो डॉज होने के बाद हमेशा हम बर्न भी करते हैं, जो कि शेडो देना होता है। तो यहाँ से मैं कर्व का यूज़ करूँगा, क्लिप मास्क करूँगा और इसे वन का नाम दे दूँगा और कंट्रोल आई से पहले इन्वर्ट कर लेते हैं हम इस लेयर को, ठीक है। अब यहाँ से मैं शेडोज़ क्रिएट करूँगा और ऑब्वियसली पीछे से लाइट आ रही है तो शेडो कहाँ पे बनेंगी, शेडो हमारे सेंटर वाले एरिया पे बनेगी, क्योंकि जो भी दो एजेस हैं वहाँ से लाइट आ रही है तो हमारे सेंटर पे ही शेडोज़ बनेंगी ज़्यादातर। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने शेडो थोड़ा बहुत पेंट किया, लेकिन एक चीज़ देखिए हमने कुछ ज़्यादा ही ब्लैक कर लिया है शेडो पेंट करके। तो मैं लुमिनोसिटी पे पहले से रख देता हूँ ताकि इससे ज़्यादा इफेक्ट ना पड़े कलर पे, ठीक है। और यहाँ से देख सकते हैं काफ़ी ठीक लग रहा है, पहले से अच्छी डेप्थ आ गई है हमारी इमेज में बीच में लाइट पेंट करने से, मतलब शेडोज पेंट करने से। और अगर अभी भी मुझे ऐसा लग रहा है कि ये कुछ ज़्यादा ही डार्किश है, पर इट्स ओके. फिर अब यहाँ से हम नीचे जाएंगे और यहाँ से मैं ऑल्ट होल्ड करके एक बार क्लिक करूँगा तो सॉफ्ट लाइट में सिलेक्ट करके यहाँ से एक न्यू ग्रे लेयर बना लूँगा और इसे डॉज एंड बर्न दूंगा। अब ये मैं दूसरा तरीका बता रहा हूँ कि कैसे डॉज एंड बर्न आप कर सकते हैं। सो यहाँ पे बर्न टूल ले हुए ना, तो यहाँ से आप बर्न कर सकते हैं। अब जो दिख रही है ना एनवायरनमेंट, यहाँ पे मैं अपने पास वाले एरिया को थोड़ा सा डार्क कर रहा हूँ और जो जहाँ से मैजिक निकल रहा है वहाँ पे हम ब्राइट करेंगे अपने एरिए को। सो इससे हम डेप्थ क्रिएट करने वाले हैं। तो यहाँ से मैं, मैं बर्न कर दूँ, ये देखिए आजू बाजू एरिया को सिर्फ मैं यहाँ से थोड़ा डार्क कर रहा हूँ, शेडोज क्रिएट कर रहा हूँ। ओके, नथिंग, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, नॉर्मली आजू बाजू थोड़ा शेडो, ताकि जो पीछे वाला एरिया हो वहाँ से और ब्राइटनेस मैं शो करा पाऊँ। ये देखिए मैंने थोड़ा सा डार्क कर दिया और अब यहाँ पे डॉज पे क्लिक करेंगे एक बार और यहाँ से इसे थोड़ा ब्राइट करेंगे इसके आजू बाजू एरिया को, क्योंकि ये ग्लो आ रहा है तो यहाँ ब्राइट होगा। तो इस तरीके से आप डेप्थ क्रिएट कर सकते हैं। मैं दोनों टेक्निक बना रहा हूँ, डॉज एंड बर्न की आपके लिए। ओके, स्पेशली tutorial ये बताने के लिए ही है। तो ये देख सकते हैं। अब मैं इसकी ऑपेसिटी थोड़ा कम कर दूँ, मुझे लग रहा है क्योंकि हमने कुछ ज़्यादा ही डेप्थ क्रिएट कर दिया, तो मैं हमेशा ऑपेसिटी मेंटेन करता हूँ ना। इतना करने के बाद हम सब्जेक्ट वाले उसमें वापस जाएंगे फोल्डर में और यहाँ से मैं ह्यू एंड सेचुरेशन की लेके लेयर लेके यहाँ से अप लाइट क्रिएट करूँगा। किस कलर में, ऑरेंज कलर में, एक बार और थोड़ा और डेप्थ देने के लिए। तो यहाँ से देखिए कुछ इस तरीके से आप स्लाइडर मेंटेन कर लेंगे और कंट्रोल आई से इन्वर्ट कर लेंगे इसे। ब्रश लेने के बाद आप इसे पेंट कर सकते हैं थोड़ा थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं क्योंकि हम मिक्स नहीं करना चाहते, पर मैं थोड़ा थोड़ा सा यहाँ से पेंट करूँगा कि जो पीछे लाइट आ रही है ना उसका इफेक्ट हमारे सब्जेक्ट पे भी रहे उस कलर का। ऐसा नहीं कि कलर वहाँ पे कुछ और है हम यहाँ पे कुछ और दे रहे हैं। तो ये देखिए थोड़ा थोड़ा सा मैंने ऑरेंजेस पेंट कर दिया और ये काफ़ी अच्छा लग रहा है।
वाह रियली ना अब आपको पहले करना क्या है कि यहाँ से लेयर ओवरले है, इसे इंपोर्ट करना है। इन सब की डाउनलोड डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा मैं। इसे अब मैं 90 डिग्री हॉरिजॉन्टल करके मैजिक ड्रॉ करूँगा, ठीक है, क्योंकि ये हम खाली खाली से नहीं रख सकते, इसलिए हमें कुछ ना कुछ मैजिक बनाना होगा। तो यहाँ पे मैं स्क्रीन मोड में से रख रहा हूँ क्योंकि स्क्रीन मोड से ब्राइटर पार्ट आगे आ जाते हैं और ब्लैक हाइड हो जाते हैं। फिर लेवल्स पे जाके आपको सेम लेवल्स पे भी मैं कॉन्ट्रास्ट बढ़ा रहा हूँ, इससे ब्लैक पार्ट बढ़ेगा और इससे वाइट पार्ट बढ़ेगा, ठीक है। नॉर्मल है, आप tutorial देख सकते हैं। कॉन्ट्रास्ट बढ़ा के होता क्या है कि थोड़ा और ग्लो आ जाता है हमारी इमेज पे। तो अब ये देख सकते हैं, मैं इसे कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट कर दूँ पहले। सो नाउ अब इसे मैं मास्क बनाऊंगा। मास्क बनाने के बाद मैं ब्रश ले रहा हूँ और जो पीछे के एरियाज है ना वहाँ से मैं रिमूव कर रहा हूँ इस ले ओवरले का इफेक्ट, क्योंकि ओवरले में ये जो हमारे पीछे वाला एरिया है ना तो यहाँ पे भी इफेक्ट आ गया, तो ये हौच पौच यानी मिक्स हो जाएगा हमारे सिंबल लोगो वाला जो ग्लो है इसके साथ। तो मैं इससे कोई छेड़खानी नहीं करना चाहता, मैं सिर्फ आजू बाजू ये लाइटनिंग देना चाहता हूँ, लाइन लाइन, ओके। सो यहाँ से मैंने पीछे से कम्प्लीटली रिमूव कर लिया। मैं कंट्रोल जैसे इसे एक बार कॉपी करूँगा और थोड़ा सा रोटेट करके सेम यही करूँगा, बीच में से अगर कुछ चीज़ आई हो तो रिमूव कर लूँगा, ठीक है। और ये परफेक्ट, पहले से ये काफ़ी बेहतरीन लग रहा है, अब आप ये देख सकते हैं। और थोड़ी सी मैं इसे ऑपेसिटी कम कर लूँगा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। और यहाँ से अब हम एक और न्यू लेयर इंपोर्ट करेंगे जो कि ओवरले होने वाला है, ये मैजिक वाला। तो अभी मैंने इसे स्पीड इसलिए कर दिया है क्योंकि आप देख सकते हैं कि मैं इसे थोड़ा एक्सपेरिमेंट कर रहा था कि कौन सा ओवरले अच्छा लग रहा है। तो टेंशन मत लीजिए, मैंने इसे स्पीड कर दिया क्योंकि ये आपके बताने के लिए ये वाला स्टेप नहीं था। अब मैं दोबारा आपको बता रहा हूँ कि कैसे ओवरले क्रिएट करते हैं। तो सबसे पहले आप इसे इंपोर्ट करोगे ना एक बार, फिर इसे आपको स्क्रीन मोड में रखना है, सिंपल, और कुछ ज़्यादा नहीं करना है। ना हमेशा की तरह लेवल्स पे जाएंगे और थोड़ा सा इसका कॉन्ट्रास्ट है वो बढ़ा देंगे, क्योंकि हमेशा की तरह मैं और ज़्यादा ग्लो चाहता हूँ अपने इस लेयर में। ओके पे क्लिक करना है और नाउ इसे कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ से हम मास्क बनाएंगे, ब्रश लेंगे और ब्रश लेने के बाद यहाँ धीरे धीरे से पेंट करेंगे, यानी आजू बाजू के जो एजेस है ना वहाँ से हटाएंगे हम इसका इफेक्ट। इतना करने के बाद मैं इसे थोड़ा ऊपर रख रहा हूँ और थोड़ा सा, ठीक है, कंट्रोल से कॉपी करेंगे, कंट्रोल जैसे आप इसे पहले मैं ब्रश से रिमूव कर दूँ अगर फेस पे थोड़ा हुआ था इसका, ठीक है। फिर यहाँ से कंट्रोल टी दबा के आप इसे हॉरिजॉन्टली क्या करेंगे, ओके इस साइड लाएंगे। मैंने डुप्लीकेट करके इसे इस तरफ सेट कर दिया वर्टिकली, ठीक है। और यहाँ से आप दोनों तरफ इसे लगा सकते हैं ना। इसे लगाने के बाद मैं एजेस पे थोड़ा थोड़ा सा रिमूव कर रहा हूँ कि मैं नहीं चाहता कैरेक्टर पे हमारी ये लाइट आए, क्योंकि वही तो मैंने। फिर यहाँ से मैंने फोल्डर बना दिया। अब आप इन दोनों में कंपेयर कर सकते हैं आपको कौन सा ठीक लग रहा है। फॉर एग्जांपल मुझे ये आजू बाजू वाला काफ़ी बेहतरीन लग रहा था, ठीक है। और ठीक है, फिर हम यहाँ से वाइब्रेंस के लिए लेंगे और वाइब्रेंस बढ़ा। वाइब्रेंस पता है मैंने क्यों बढ़ा है, क्योंकि जो ऑरेंजिश रेडिश कलर होते हैं ना इसको और ज़्यादा पॉपअप करा देता है, इसलिए मैं वाइब्रेंस का यूज़ कर रहा हूँ इसमें।
और फिर यहाँ से कलर लुकअप पे मैं यहाँ से थ्री स्ट्रिप वाले फिल्टर को यूज़ करूँगा। ये थ्री स्टेप फिल्टर काफ़ी अच्छा इफेक्ट देता है हमारे कोई कलरफुल आर्ट हो ना उसके लिए। तो ये देख सकते हैं कितना अच्छा इफेक्ट आ गया थ्री स्ट्रिप यूज़ करने के बाद। ऑपेसिटी मैं कम कर दूंगा, ऑब्वियसली मैं इतना ज़्यादा यूज़ नहीं करता हैवी। अब कंट्रोल शिफ्ट और टी दबाएंगे तो एक न्यू लेयर बन जाएगी और इसे कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट कर देंगे। मैं स्टाइलाइज में ऑयल पेंट पे जा रहा हूँ। ऑयल पेंट पे इसलिए जा रहा हूँ क्योंकि इससे होता क्या है कि हमारे doctor strange है उनकी क्वालिटी थोड़ी ख़राब है इमेज की, तो इसलिए मैं थोड़ा सा बस ऑयल पेंट दे रहा हूँ कि नॉइज़ वॉइज़ रहे ना तो वो सब हट जाए। सो नाउ फिर मैंने यहाँ से कैमरा रॉ फिल्टर का पे वर्क किया है, थोड़ी बहुत कलर ग्रेडिंग की है हमेशा की तरह देख के, कोई ज़्यादा हैवी वर्क नहीं है, बहुत ही माइन्यूट वे में मैंने कलर ग्रेडिंग की है। सो ये तैयार हो चुका है, बिफोर और आफ्टर देख सकते हैं। मैंने कुछ ज़्यादा हैवी कलर ग्रेड नहीं किया, नॉर्मल किया। फिर मैं यहाँ से मैंने नेट से डाउनलोड किए थे ये दो जो टाइटल है, और ये जो दो टाइटल्स है ना, तो ये देखिए ये नीचे वाला मैं इसे पहले रिमूव कर दूंगा, ठीक है, सिलेक्शन बना के, क्योंकि ये ब्लैक है, ये मुझे अच्छा नहीं लगा तो मैंने इसका मास्क बना लिया था। ऊपर वाले पार्ट को इसमें से ले लिया और नीचे वाले पार्ट को जो मल्टीवर्स ऑफ मैडनेस है ना, वो मैं इस ये रेड कलर का लेने वाला हूँ। तो इन दोनों को मैंने साथ लेके और पहले मैं अलाइन कर दूँ। यहाँ से मैं देख रहा हूँ कि ये अलाइन हो रहा है कि नहीं परफेक्टली। अलाइन होने के बाद मैंने बस इस टाइटल को कुछ इस तरीके से लगा दिया था। तो ये हमारा फाइनली तैयार हो चुका है। सो, अगर कोई डाउट है आपको इस पूरे वीडियो में तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक कर सकते हैं और प्लस में आप कमेंट कर सकते हैं ताकि हमारे वीडियो की रीच और बढ़े, मैं और अच्छा बेहतरीन कंटेंट आपके लिए ला सकूं। आप इसे शेयर भी कर सकते हैं। पर उससे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि आप एक बार बेल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर दें ताकि जब भी मेरी लेटेस्ट वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। काफ़ी अच्छा लगा मुझे ये पोस्टर बनाने के बाद। I hope आपने भी इंजॉय किया और आपको भी बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिली हो। तो मिलते हैं अगले tutorial में, तब तक के लिए बाय बाय।